खेलों की दुनिया में हर रोज नए रिकॉर्ड बनते और तूटते हैं लेकिन क्या आप यकीन करेंगे कि क्रिकेट के मैदान पर बना एक ऐसा रिकॉर्ड भी है जो पांच दशक के बाद भी नहीं तूट सका है खास बात यह है कि ये रिकॉर्ड एक भारतिय गेंदबास के नाम पर है एक आलराउंडर के तौर पर भारत के लिए एक तालिस टेस्ट मैश खेलने वाले बापू नाटकर्णी की छवी एक बेहद ही कंजूस गेंदबास की थी उनकी गेंदों की लाइन और लेंथ इतनी सटीक होती थी कि बल्लेबास के लिए उनके खिलाफ रन बनाना बेहद मुश्किल हो जाता था अपने इस किफायदी गेंदबाजी का परीचे उन्होंने इंगलेंड के खिलाफ एक टेस्ट मैश के दोरान दिया था बापू नाडकर्णी ने वर्ष 1963-64 में इंगलेंड के खिलाफ ततकालीन मदरास टेस्ट में लगातार 21 ओवर मेडन डाल दिये थे इंगलेंड की पहली पारी के दोरान उन्होंने 32 ओवर गेंदबाजी की और आपको जानकर आश्चर होगा कि इन 32 ओवरों की गेंदबाजी में 27 ओवर मेडन डाले गए थे 32 ओवरों की गेंदबाजी में उन्होंने केवल 5 रन ही दिये थे यानि उन्होंने सिर्फ मेडन ही नहीं बलकि अपने 5 ओवरों में सिर्फ 1-1 रन ही दिया था साल 1964 में ये मैच 10-15 जन्वरी तक खेला गया था चार अपरेल 1933 को महरास्टर के नासिक में जन्मे बापू नाटकर्णी का पूरा नाम रमेश चंद्रगंगा राम नाटकर्णी था बाएं हाथ के स्पिन गेंदबाजी और बल्लेबाजी करने वाले बापू ने भारतिय टीम के लिए 41 टेस्ट मेश खेले उन्होंने 25.70 के ओसस से 1414 रन बनाए जिसमें 1 शतक और 7 अर्ध शतक थे गेंदबाजी में उन्होंने 29 की ओसस से 88 विकेट हासिल किये थे पारी में पाच या इससे अधिक विकेट उन्होंने चार बार लिये जबकि एक बार वे मैच में दस या इससे अधिक विकेट लेने में सफल रहे 43 रन देकर 6 विकेट उनका सर्व स्रेस्ट प्रदर्शन था नाड कर्णी ने अपना पहला टेस्ट दिसंबर 1955 में न्यूजीलेंड के खिलाफ दिल्ली में खेला था इसी टीम के खिलाफ 1968 में उन्होंने अपने करियर का आखरी टेस्ट खेला दोस्तों इसी तरह की इंट्रस्टिंग और इंफरमेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल हिस्टोरिक हिंदी को आज ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें